महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के नतीजे आ चुके हैं, नतीजे आप IndiaTV पर देख चुके हैं, लेकिन इस वक्त जो सबसे बड़ी बात निकलकर महाराष्ट्र में सामने आ रही है वो ये कि विपक्ष EVM को लेकर कई सवाल खड़े कर रहा है। सदन के पटल पर अखिलेश यादव ने साफ तौर पर यह बात कही है कि EVM से जीतकर EVM को हटाने का काम करेंगे। आयुक्त दूसरी तरफ अलग बात करते हैं कि EVM को गाली खाने की आदत हो गई है, अपना काम लेकिन वो पूरी ईमानदारी से करती है। वहीं सुप्रीम कोर्ट ये कहता है कि EVM अगर जीते तो कोई बात नहीं, हार गए तो EVM। इस वक्त इस पूरे मुद्दे पर हमारे साथ बात करने के लिए महाराष्ट्र कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले हैं। सर, EVM से बड़ी नाराजगी है, लेकिन जब ये आया सालों से चल रहा है, अभी तक कोई ठोस बात क्यों नहीं निकल कर आ पाई?
देखो, कांग्रेस पार्टी ने EVM मशीन के बारे में कोई चर्चा नहीं करने का हमने निर्णय लिया है। हम लोकतंत्र बचाना चाहते हैं और उसका रीजन भी है कि महाराष्ट्र में हाल ही हुए रिजल्ट जो आए हैं वो रिजल्ट लोगों को हजम नहीं हो रहे हैं। ठीक है, हम पॉलिटिकल पार्टी का तो एक अलग इशू है, लेकिन लोगों को हजम नहीं हो रहे। लोग आंदोलन कर रहे हैं, हमने वोट किया नहीं, ये सरकार आई कैसी, ये लोगों की भावना है। और कांग्रेस पार्टी इन्हीं की आवाज बन के काम करेंगी। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने कल ही आह्वान किया कि हम बैलेट के ऊपर अब वोटिंग करवाना चाहते हैं और उसकी लड़ाई हमारे नेता राहुल गांधी जी जन जैसे भारत जोड़ो यात्रा की थी उसी तरह राज देश में एक जन आंदोलन करेंगे, ऐसी कल घोषणा मल्लिकार्जुन खड़गे जी साहब ने की है। और हमने आज उसको ये ताकत देने के लिए हमने आ, इसका एक सिग्नेचर कैंपिंग, जिसको हम महामहिम राष्ट्रपति जी को, प्रधानमंत्री जी को और सीजेआई को और चुनाव आयोग को, ऐसे चारों को करोड़ों करोड़ों साइन कर कर हम भेजेंगे। और जैसे ही राहुल जी की यात्रा आएंगी तो लोग उस यात्रा को पूरी ताकत के साथ राहुल जी के साथ खड़े होंगे, क्योंकि कांग्रेस लोकतांत्रिक व्यवस्था को बचाना चाहती है, संविधान को बचाना चाहती है और उसकी पूरी लड़ाई रास्ते की लड़ने का मानस हमने बनाया और जनता का आवाज बन के ये लड़ाई हम लड़ेंगे।
सर, ये सिग्नेचर कैंपेन जिन चार बॉडीज को भेजा जाएगा, ये चारों बॉडीज कहीं ना कहीं EVM का समर्थन करती हैं, चाहे प्रधानमंत्री हो, सीजेआई हो, सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह से कल इस पूरे EVM पर टिप्पणी की, तो इन चार बॉडीज पर आपका भरोसा तो होगा, तो उनका तो भरोसा EVM पर है।
देखो, इससे ज्यादा ये चार बॉडी जो होती है इसका बेसिक ही जनमत है। जनता की आवाज सुनना उनका काम है। कानून भी जनता के लिए बनती है, चारों बॉडी का काम ही जनता के लिए काम करना होता है। और लोकतांत्रिक में जनता की ताकत भी ये सबसे बड़ी होती है। अब जनता कहती है कि ऐसा नहीं हुआ है, ये गलत हुआ है, तो जनता का आवाज ही जो सरकार ये चारों बॉडी के कान में नहीं पहुंच रहा है, तो ये पहुंचाने का काम कांग्रेस पार्टी करेगी।
और वो सरकार नहीं सुनेगी या यह चारों बॉडी नहीं सुनेगी, तब जन आंदोलन ही खड़ा होगा। जैसे अंग्रेजों के विरोध में खड़ा हुआ था, अंग्रेज भी कहते थे कि हम तो बहुत अच्छा शासन चला रहे हैं और सुनते नहीं थे, लेकिन जब जन आंदोलन खड़ा हुआ महात्मा गांधी जी के नेतृत्व में, तब उनको देश छोड़ के भागना पड़ा। तो आखिरी माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कल जो डिसीजन दिया है वो तो पॉलिटिकल डिसीजन जैसे बात करते हैं, संवैधानिक व्यवस्था के आधार पर डिसीजन चाहिए।
अगर EVM के मुद्दे को हटा दें तो क्या महाविकास अघाड़ी की सभी पार्टियां इन मुद्दों पर भी मंथन कर रही है कि कहां कमी रह गई?
हमने सब मंथन कर लिया, हमको सबको सबको समझ में आ गया, सब व्यवस्था को समझ में आ गया, मीडिया को भी समझ में आ गया।
क्या
मीडिया बोलती नहीं, बात अलग है। चौथा स्तंभ की भी जवाबदारी है लोकतांत्रिक व्यवस्था बचाने की, पर चौथा स्तंभ आजकल बोलती नहीं है, वो सबसे बड़ी तकलीफ की बात है। तो हम सब मंथन कर लिए और सब समझते हैं, लेकिन अब जनता की आवाज बनकर कांग्रेस पार्टी, अब मैंने जो आज घोषणा किया है और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने घोषणा किया, उसके आधार पर हम काम करेंगे।
महायुति में हम देख रहे हैं पूर्ण बहुमत, बहुमत से ज्यादा का आंकड़ा है, लेकिन उसके बाद भी सीएम का फेस डिसाइड नहीं हो पा रहा है। अब तो एक बात साफ हो गई है, अजीत पवार के भी मन में कहीं ना कहीं रहा होगा, लेकिन अब वो तो हट गए पूरी तरह से, दो लोगों के बीच दिख रहा है, उनमें भी एक ने आज क्लियर कर दिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि हम बीजेपी का समर्थन कर रहे हैं। क्या लगता है सर, क्यों इतनी देरी हो रही है?
देखो, जो दिल्ली में बैठे हुए दो आका है बीजेपी के, उनके मित्र का फायदा करने वाला सीएम उनको चाहिए, और उसको उसी तरह का जो, क्योंकि आधे से ज्यादा तो महाराष्ट्र बेचने का काम तो शुरू हो गया था, जो बचा है वो भी बेचने का काम मित्र के लिए वो करेंगे, ऐसा मुख्यमंत्री चाहिए। तो उसको ढूंढने का काम थोड़ा लगा समय, शायद आजकल में वो मिल गया होगा तो कर भी लेंगे वो।
अब लोकल बॉडीज इलेक्शन भी होने वाले हैं, महाविकास अघाड़ी साथ रहेगी या फिर जिस तरह से तलखियां नजर आ रही हैं, अलग अलग रास्ता अपनाएंगे आप लोग? अंबादास दानवे कह रहे हैं कि अल-, अलग लड़े होते तो कहीं ना कहीं कुछ अलग होता, क्या लगता है सर?
देखो, अभी तो कोई घोषणा हुई नहीं गई। तीन साल से महाराष्ट्र में महाविकास आघाड़ी लोकल बॉडी इलेक्शन हुए नहीं, अभी भी होगी कि नहीं वो शंका हमारे मन में। जब लग, चुनाव लगेंगे तब आपके सामने आएंगे।
आ, हार की सबसे बड़ी वजह क्या मानते हैं आप इस इलेक्शन में?
जनता तो हमारे साथ थी, जनता तो वही बात कह रही है, जनता ही इसमें का रास्ता बनाएंगे। हमें उस पर अब चर्चा करने का नहीं, हम जनता की आवाज बन के बैलेट पे वोटिंग करने की बात करेंगे और वही से रास्ता बनेगा।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। कैमरामैन देवेंद्र के साथ साकेत राय, IndiaTV, मुंबई।